नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम arithmetic Operators के बारे में जानेंगे कि JavaScript में कौन-कौन से arithmetic Operators होते हैं और उनको कैसे यूज़ करते हैं, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम एक वेरिएबल लेंगे और उसमें एक वैल्यू स्टोर करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने a नाम का वेरिएबल लिया है और उसमें एक इंटीजर वैल्यू स्टोर किए है। अब हम और एक वेरिएबल लेंगे और जो a नाम का वेरिएबल है उसमें 10 को ऐड करेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं JavaScript में हम इस तरीके से एडिशन का ऑपरेशन करते हैं। अब हम b के वैल्यू को कंसोल में प्रिंट करेंगे, console.log b करके। इसके बाद हम इस प्रोग्राम को सेव करके रन करेंगे। आप देख सकते हैं कंसोल में b की वैल्यू 20 प्रिंट हुई है। अब हम b की वैल्यू 20 कैसे आई वो देखेंगे। तो सबसे पहले हमने 10 नंबर को वेरिएबल a के अंदर स्टोर किया। अब वेरिएबल a के अंदर 10 नंबर सेव है, तो फिर 10 नंबर की एडिशन 10 नंबर के साथ होगी और हमें 10 प्लस 10 20 आंसर मिलेगा और वो आंसर हमारा b नाम के वेरिएबल में सेव होगा। इसका मतलब यह है कि अब b नाम के वेरिएबल में 20 नंबर सेव है, इसलिए जब हम b को प्रिंट करते हैं तब कंसोल में हमें 20 वैल्यू दिखाई देती है। अब दोस्तों हम दूसरा अरिथमेटिक ऑपरेशन देखते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे a वेरिएबल में से 10 को माइनस करेंगे और फिर से b की वैल्यू कंसोल में प्रिंट करेंगे। सेव करके रन करेंगे। आप देख सकते हैं इस बार b की वैल्यू 0 प्रिंट हुई है। अब हम देखते हैं कि b की वैल्यू 0 कैसे आई। यहाँ पे हमारी a की वैल्यू 10 है क्योंकि हमने यहाँ पे a वेरिएबल में 10 नंबर को सेव किया था, इसलिए यहाँ पे 10 माइनस 10 0 आंसर आया और वो b नाम के वेरिएबल में सेव हुआ। इसलिए जब हमने वेरिएबल b को प्रिंट किया तब उसका आंसर हमें 0 दिखाई दिया। अब हम नेक्स्ट अरिथमेटिक ऑपरेशन देखते हैं। B is equal to A into ten. यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन के लिए हम स्टार नाम के ऑपरेटर का यूज करते हैं। अगर आप स्टार की जगह x का यूज करेंगे तो आपको JavaScript में एक एरर दिखाई देगा, क्योंकि नॉर्मल मैथ्स में मल्टीप्लिकेशन के लिए यूज होने वाला x का सिंबल हम प्रोग्रामिंग में यूज नहीं कर सकते। इसलिए हमें प्रोग्राम करते वक्त यह ध्यान में रखना होगा कि हम मल्टीप्लिकेशन के लिए स्टार के सिंबल को यूज कर रहे हैं, क्योंकि प्रोग्रामिंग में मल्टीप्लिकेशन के लिए स्टार का सिंबल यूज होता है। अब हम b की वैल्यू को कंसोल में प्रिंट करेंगे।
उसके बाद प्रोग्राम को सेव करके रन करेंगे। आप देख सकते हैं कि b की वैल्यू अब 100 प्रिंट हुई है। तो अब देखते हैं कि b की वैल्यू 100 कैसे प्रिंट हुई है। हमने यहाँ पे a वेरिएबल को 10 नंबर के साथ मल्टीप्लाई किया है और a वेरिएबल में हमने 10 नंबर को स्टोर किया है। मतलब यहाँ पे a की वैल्यू 10 है और 10 इंटू टेन हंड्रेड होता है और वो 100 को हमने b वेरिएबल में सेव किया है और बाद में b को प्रिंट किया है, इसलिए कंसोल में b की वैल्यू हमें 100 दिख रही है। अब हम नेक्स्ट अरिथमेटिक ऑपरेटर देखते हैं जो कि डिवीजन के लिए यूज होता है। तो b is equal to a divide by a। इसके बाद हम कंसोल में b की वैल्यू को प्रिंट करेंगे। उसके बाद फाइल को सेव करके प्रोग्राम को रन करेंगे। आप देख सकते हैं आउटपुट में b की वैल्यू वन प्रिंट हुई है। यहाँ पे हमने a वेरिएबल को a वेरिएबल के साथ डिवाइड किया है और यहाँ पे a वेरिएबल की वैल्यू 10 है, इसलिए 10 divide by 10 is equal to one यह आंसर हमारे b नाम के वेरिएबल में स्टोर हुआ है। इसलिए जब हम b को कंसोल में प्रिंट करते हैं तब हमें b की वैल्यू वन दिखाई देती है। अब हम नेक्स्ट अरिथमेटिक ऑपरेटर देखते हैं मॉड्यूलो नाम का। यहाँ पे हम लेंगे सेवन मॉड्यूलो फोर। उसके बाद हम b के वैल्यू को प्रिंट करेंगे। फाइल को सेव करके रन करेंगे। आप देख सकते हैं b की वैल्यू अब थ्री प्रिंट हुई है। अब b की वैल्यू थ्री कैसे आई वो देखते हैं। यहाँ पे हमने सेवन मॉड्यूलो फोर किया है और हमारा मॉड्यूलो ऑपरेटर सेवन और फोर के बीच में डिवीजन करेगा और उसके बाद जो भी रिमाइंडर वैल्यू होगी उसको वो रिटर्न करेगा। तो इसने यहाँ पे सेवन डिवाइड बाय फोर किया। उसके बाद हमने फोर को वन से मल्टीप्लाई किया और फोर को सेवन में से माइनस किया तो हमें रिमाइंडर में थ्री मिला, लेकिन थ्री फोर से छोटा है, इसलिए हम फिर से थ्री नंबर को फोर नंबर से डिवाइड नहीं कर सकते। इसलिए इस केस में थ्री नंबर हमारा रिमाइंडर है और यह थ्री नंबर बाद में बी वेरिएबल में सेव हुआ। और जब हमने बी को कंसोल डॉट लॉग किया तब हमें बी की वैल्यू थ्री दिखाई दी। इसके बाद हम JavaScript में यूज होने वाला एक्सपोनेंशियल ऑपरेटर देखेंगे। JavaScript में हम स्टार स्टार नाम का ऑपरेटर एक्सपोनेंशियल ऑपरेशन के लिए यूज करते हैं। अब हम कंसोल में b की वैल्यू को प्रिंट करेंगे।
फाइल को सेव करके प्रोग्राम को रन करेंगे। आप देख सकते हैं कंसोल में b की वैल्यू थाउजेंड प्रिंट हुई है। अब देखते हैं b की वैल्यू थाउजेंड कैसे आई। हमने यहाँ पे a स्टार स्टार b किया है और JavaScript में स्टार स्टार का ऑपरेटर एक्सपोनेंशियल ऑपरेशन के लिए यूज होता है। यहाँ पे हमारी a की वैल्यू टेन है और b की वैल्यू थ्री है, क्योंकि ऊपर वाले स्टेप में जब हमने सेवन मॉड्यूलो फोर किया था तब हमें इस ऑपरेशन की वैल्यू थ्री मिली थी जो हमने b में स्टोर की थी, इसलिए हमें यहाँ पे b की वैल्यू थ्री मिल रही है। तो यहाँ पे जो ऑपरेशन हो रहा है वो कुछ ऐसा है, टेन रेस टू पावर थ्री, मतलब ten into ten into ten, ten into ten hundred, hundred into ten thousand. इस तरीके से हमें b की वैल्यू यहाँ पे थाउजेंड मिली। अब हम JavaScript में यूज होने वाला नेक्स्ट ऑपरेटर देखेंगे, उसको हम इंक्रीमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। उसके बाद हम b की वैल्यू को कंसोल में प्रिंट करेंगे। फाइल को सेव करके प्रोग्राम को रन करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं b की वैल्यू 1001 प्रिंट हुई है। JavaScript में यूज होने वाला यह प्लस प्लस नाम का ऑपरेटर इंक्रीमेंट ऑपरेशन के लिए यूज होता है। यह ऑपरेटर जिस वेरिएबल के साथ यूज होता है उस वेरिएबल में वन नंबर को ऐड कर देता है, मतलब वो कुछ इस तरह का, का एरिथमेटिक ऑपरेशन करता है। इसका मतलब b में पहले 1000 वैल्यू थी, उसके अंदर उसने एक को ऐड किया और हमें 1001 वैल्यू मिली, उसको उसने बाद में b में स्टोर किया। तो दोस्तों किसी भी नंबर को एक से इंक्रीमेंट करने का काम यह इंक्रीमेंट ऑपरेटर करता है। अब हम JavaScript में यूज होने वाला डिक्रीमेंट ऑपरेटर देखेंगे। उसके बाद ए की वैल्यू को कंसोल में प्रिंट करेंगे। फाइल को सेव करके प्रोग्राम को रन करेंगे। आप देख सकते हैं ए की वैल्यू कंसोल में नाइन प्रिंट हुई है। यहाँ पे हमने JavaScript में यूज होने वाला डिक्रीमेंट ऑपरेटर यूज किया है। जब हम माइनस साइन को दो बार लिखते हैं तब उस ऑपरेटर को हम डिक्रीमेंट ऑपरेटर बोलते हैं और यह ऑपरेटर कुछ इस तरीके से काम करता है। तो हमारे ए नाम के वेरिएबल में टेन नंबर सेव था, उसके बाद हमने टेन में से वन को माइनस किया और हमें आंसर में नाइन नंबर मिला, उसको हमने ए में सेव किया। इसलिए हमने जब ए को प्रिंट किया तब हमें कंसोल में नाइन वैल्यू प्रिंट हुई। तो दोस्तों JavaScript में हम इन सारे Arithmetic Operators का अरिथमेटिक ऑपरेशंस के लिए यूज करते हैं। अगर आपको इन Arithmetic Operators के बारे में और डिटेल में जानना है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको कोई डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में उन डाउट्स को मेंशन कीजिए। दोस्तों मुझे सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।